हेलो एवरीवन, आज की इस क्लास में आप सभी का स्वागत है। और आज हम चर्चा करने वाले हैं एक और मार्किंग टूल जिसका नाम है SURFACE PLATE। देखिए, SURFACE PLATE एक्चुअली वास्तविकता में यह एक मार्किंग टूल नहीं है। मार्किंग टूल मीन्स क्या होता है? निशान लगाने वाले या चिन्ह लगाने वाले, जैसे स्क्राइबर। पर SURFACE PLATE एक डेटम सरफेस या समतल सरफेस प्रदान करता, समतल सतह प्रदान करता किसी भी जॉब को, जिससे आसानी से उस पर मार्किंग की जा सके। एक एक्यूरेट सरफेस या परिशुद्ध सरफेस प्रदान करता है जिससे मार्किंग होती है, इसीलिए इसे मार्किंग टूल में गिना जाता है। तो SURFACE PLATE इस तरह की दिखती है, आप वास्तविकता में देख रहे होंगे, उधर चित्र दिखाई दे रहा होगा आपको। इस तरह से बनी होती है। उसको थ्री पॉइंट सस्पेंशन दिया जाता है ताकि इसकी स्टेबिलिटी बढ़ी रहे या स्थिरता बनी रहे इसमें, इसलिए इसको three point four, four point की अपेक्षा, यानी कि इसके लेग्स थ्री होते हैं, चार टांगों की बदले तीन टांग इसमें स्थिरता के लिए दी जाती है, स्टैंड करने के लिए इसे, है ना। यह है हमारी SURFACE PLATE और इसकी सरफेस को फ्लैट बनाया जाता है। पहले इसकी ढलाई की जाती है, फिर मशीनिंग की जाती है। कुछ, कुछ दिनों तक इसे छः सात महीने के लिए प्राकृतिक सीजनिंग के, नेचुरल सीजनिंग के लिए रखा जाता है, जिससे बाद में इसकी सतह खराब ना हो और इस पर मौसम का प्रभाव ना पड़े। अब देखिए, यह तो चर्चा हो गई हमारी SURFACE PLATE की। अब हम बात करें इसके आकार की, तो यह विभिन्न आकार में पाई जाती है, जैसे आयताकार, वर्गाकार, गोलाकार, या रेक्टेंगुलर हो सकती है, स्क्वायर हो सकती है, स्पेयर सर्कुलर हो सकती है। इस तरह से इसके शेप पाए जाते हैं, हमने यह देख लिया। और यह अब बात करें हम इसके मटेरियल या धातु की, तो यह किस किस धातु की बनी हो सक हो सकती है। जैसे मेनली कॉस्ट आयरन या ढलवा लोहे का इसमें उपयोग किया जाता है, परंतु ग्रेनाइट, ग्रेनाइट को ज़्यादातर हमारी जो कार्यशाला में उपयोग किया जाता है वह ग्रेनाइट की की जाती है, क्योंकि ग्रेनाइट में क्या होता है, ग्रेनाइट में स्टेबिलिटी बहुत अच्छी होती है और डेंस होती है वो, इसलिए ग्रेनाइट का ज़्यादा उपयोग किया जाता है और वह आसानी से ख़राब नहीं होती है, इसमें बर भी नहीं आते या रेशे नहीं आते हैं, या आप समझ लें मतलब यह स्क्रैप नहीं होती, जल्दी खुदरी सतह नहीं होती इसकी। तो हम आसानी से मार्किंग और flatness चेक कर सकते हैं किसी भी जॉब का और ज़्यादा दिनों तक। इसलिए हम किसकी, ग्रेनाइट की, सिरेमिक की भी बनती है, कुछ कुछ कांच की भी बनती है। यह हो गई हमारी, इसके हमने क्या किसके बाद धातु के बारे में बात कर ली। अब साइज़ की बात करें तो साइज़ इसका होता है three hundred M M into three hundred M M से यह ले सकते हैं अपन three thousand M M into ट्वेल्व हंड्रेड एम एम तक। जैसे वहाँ पर मैंने एक साइज लिखा हुआ है, वो कास्ट आयरन का, वो एग्जाम्पल के लिए लिखा हुआ है, जैसे निमी की बुक में दिया हुआ है two thousand into one thousand M M होता है, वह सेंटीमीटर में भी लिखा जाता कहीं, और grade 1 की। अब इसके बात करें हम grade की या श्रेणियों की, तो यह जीरो जीरो यह grade भी होता है, जीरो grade भी होता है, 1 भी होता है, लेकिन जो हमारी वर्कशॉप या कार्यशाला में उपयोग करते हैं तो वह 1 2 3 में बांटा गया है, 1 2 और 3 यह ग्रेडों में बांटा गया है। तो जो 2 और 3 grade है इसकी अपेक्षा मान्य क्या होती है, grade 1 वाली मान्य होती है। अब बात करें हम SURFACE PLATE के एप्लीकेशंस की या उपयोग की कि हम कहाँ कहाँ इस्तेमाल करते हैं, तो हमने क्या जाना, यह क्या करती है, किसी भी जॉब पर, जॉब पर हमको मार्किंग करना है तो उसके लिए एक एक्यूरेट सरफेस की ज़रूरत होती है हमेशा में, या परिशुद्ध सरफेस जिसके माध्यम से हमारी accuracy आए या एकदम एक्यूरेट क्या आए, हमारा जो भी हम मार्किंग कर रहे हैं वह एक्यूरेट आए। अगर खुदरी सतह हुई तो उस पर क्या बेंडनेस के कारण हमारी जो हम मार्किंग कर रहे हैं वह गड़बड़ हो जाएगी, या कोई भी जॉब है हमको देखना है फ्लैट है कि नहीं। अब जो हमारे SURFACE PLATE है इसकी, अब इसकी जो सतह होती है या इसका सरफेस होता है वो फ्लैट होता है, तो इसके माध्यम से हम dial gauge से चेक कर सकते हैं। dial gauge के माध्यम से जैसे बी ब्लॉक पर कोई गोलाकार जॉब को रखकर हम उसका सेंटर पता कर सकते हैं। यह काम होते हैं किसके, SURFACE PLATE के। यह डेटम सतह के रूप में काम करती है, जो कि डेटम बन माना जाता है, मतलब कोई भी सतह जिस पर हम जॉब रखते हैं वह डेटम होगी माना की, तो वहाँ हमें कैसी चाहिए, हमेशा समतल चाहिए, इसीलिए इसको समतल प्लेट भी कहते हैं, सरफेस, SURFACE PLATE या समतल प्लेट। अब देखिए उसके बाद हम जब भी इसका यूज़ करते हैं, इसके लिए हमें क्या करना है, इसके लिए हमको क्या करना है, सावधानियां बरतनी है, कुछ precautions. तो सावधानियां की बात कर लें तो क्या-क्या precautions लेने चाहिए हमें जब भी इसको यूज़ कर रहे हैं। तो सर्वप्रथम जब भी हम SURFACE PLATE का उपयोग करने वाले हैं तो उससे पहले हम साफ कर लें, और जब उसका उपयोग हो जाए तो उसके बाद भी साफ कर कर रखें। इसका ज़्यादा इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो हम ग्रीस या ऑयल में रखें, और कभी भी इसको कटिंग टूल से दूर रखें क्योंकि वह उसकी सतह को ख़राब कर सकता है। और कभी भी इस पर पंचिंग ना करें या कटिंग, कटिंग टूल का इस्तेमाल ना करें जब भी इस पर जॉब पे हम मार्किंग या कुछ भी कर रहे हो तो कटिंग टूल से दूर रखें। और जब भी इसको रख रहे हैं हम तो कोई भी लकड़ी या कोई भी हल्के कवर के अंदर रखें ताकि यह सुरक्षित रहे। इस तरह हमने क्या जाना, SURFACE PLATE के बारे में जाना। एक बार हम रिवीजन कर लेते हैं। और यह जब SURFACE PLATE को हम उल्टा कर कर देखते हैं, एक चीज़ और देख लेते हैं, तो इसमें रिप्स बनाए जाते हैं और खोखली बनाई जाती है नीचे से, स्टैंड जो उसका बनाया जाता है वो खोखला बनाया जाता है ताकि इसका वेट ना बढ़े और यह इसको स्टेबिलिटी प्रदान करता है जो रिप्स लगाई जाती है इसमें। तो यह SURFACE PLATE को स्टेबिलिटी। और जो मैं बात कर रहा था आपको कि इसके 3 पॉइंट सस्पेंशन रहता है, तो देखो एक पॉइंट ये है, एक पॉइंट ये है और एक पॉइंट ये है।
ये थ्री पॉइंट सस्पेंशन के माध्यम से इसको स्टेबिलिटी मिलती है। जैसा कि हमने यहाँ सीधी रखी हुई सरफेस, एक यह, एक यहाँ और एक यहाँ पर। ये थ्री पॉइंट हमारे क्या है, या लेग से उसकी टांगे हैं जिससे वह स्टेबिलिटी प्रदान होती है, इसलिए हम उसके थ्री लेग्स बनाए जाते हैं। यह होगा। अब एक बार हम रिवीजन कर लें तो यह किस प्रकार का टूल है? यह एक मार्किंग टूल के अंतर्गत आता है, क्योंकि इस पर जॉब को रख के हम मार्किंग या चिन्ह लगाते हैं। इसके शेप आयताकार, गोलाकार या वर्गाकार हो सकते हैं। इसका मटेरियल कॉस्ट आयरन, कांच, ग्रेनाइट और सिरामिक होता है। ग्रेनाइट को अक्सर क्वेश्चन भी आता है ना, जो ऑप्शनल ऑब्जेक्टिव जैसे iti वगैरह के एग्जाम में या कोई भी, तो ग्रेनाइट का पूछा जाता है। अक्सर ऑप्शन में पूछा जाता है कि SURFACE PLATE किस किस धातु की बनी होती है, तो वह ग्रेनाइट। और साइज, साइज देखा हमने 300 इंटू थ्री हंड्रेड एम एम से, और इसी तरह इसकी चौड़ाई इसके साइज पर डिपेंड करती है कि कितना चौड़ाई रखनी चाहिए इसकी। अब देखिए उसके बाद हमने जो देखें इसके grade, grade जीरो भी होता है, पर जो हमारे कार्यशाला है वर्कशॉप में उपयोग की जाते हैं वो कौन सी, वन टू थ्री, उसमें सबसे मान्य कौन सा माना जाता है, वन वाला। इसकी एप्लीकेशंस या उपयोग क्या है, तो हम इससे flatness चेक कर सकते हैं dial gauge के माध्यम से, vernier height gauge से मार्किंग कर सकते हैं डेटम सरफेस बना के, SURFACE PLATE के ऊपर कोई भी जॉब को रखकर। उसके बाद हम precautions पे आए तो इसको हमेशा साफ करें आप उपयोग करने के पहले और उपयोग करने के बाद। जब इसका इस्तेमाल ना हो तो इसे ऑयल या ग्रीस लगा कर रख दें। उसके बाद जब भी इसे रख, कटिंग टूल का उपयोग ना करें, इसके ऊपर कटिंग टूल के साथ ना रखें, इस पर कभी पंचिंग ना करें, और जब भी इसे रख रहे हों तो सुरक्षित किसी कवर में रखें, जैसे लकड़ी या हल्के हल्के कवर में रखें। धन्यवाद, मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।